अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? तो मैं हूं Arshi Tarannum और हमेशा की तरह एक न्यू रेसिपी लेके आपके सामने हाजिर हूं। तो देखिए, मैंने राइस भिगो दिए हैं और मैं लंच बनाने जा रही हूं। तो मैं लंच में क्या बनाऊंगी? मैं बनाऊंगी मटर राइस और मसाले वाले। तो सबसे पहले हमने सारे गरम मसाले भी निकाल लिए हैं और प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक सब कुछ काट लिया है। फिर लिया है हमने कुकर, उसमें ऑयल डाला है और ऑयल को खूब गर्म कर लेंगे। फिर हम डालेंगे इसमें कटी हुई प्याज। ये डेढ़ प्याज है क्योंकि मैंने दो ग्लास राइस लिए थे। फिर उसके बाद सारे गरम मसाले इसमें थोड़े थोड़े डाल देंगे क्योंकि बहुत अच्छी खुशबू आती है उससे। ज़ीरा, लौंग, इलायची, तेज़पात, हर चीज़ इसमें डाल देंगे, दालचीनी थोड़ी थोड़ी सी। और जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएगी तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। और देखिए मिर्च कितनी डालनी है तो ये हर इंसान के टेस्ट के अकॉर्डिंग होता है क्योंकि बहुत से लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं और कुछ लोग तो बहुत ही हल्की मिर्च खाते हैं। तो आप जैसा खाना खाते हैं वैसे डाल दीजिएगा। फिर अदरक डाल दिया मैंने, फिर डाले मैंने टमाटर और इसको जो है हल्का हल्का सा कर लेंगे फ्राई। फिर उसके बाद डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च, अचार और ये सौंफ पिसी हुई है और नमक। यही चीज़ें डालेंगे, धनिया पाउडर नहीं डालेंगे। पता है ये बहुत टेस्टी बनते हैं और लाइट मसालों के होते हैं और स्पाइसी भी कर सकते हैं। पता है धनिया मैं नहीं डालती हूँ, कभी आप धनिया के बिना, धनिया पाउडर के बिना भी बना के देखिए, बहुत टेस्टी लगते हैं। फिर थोड़ा सा पानी डाला है मसाला भुनने के लिए क्योंकि हल्दी की जो एक स्मेल होती है ना कच्चेपन की, वो निकल जानी चाहिए। और अब जब मसाला भुन गया है तो मैंने इसमें डाले हैं मटर। मटर भी जित जैसे आप खाते हैं वैसे ज़्यादा डाल लीजिए, कम डाल लीजिए। फिर डाल दिया मैंने इसमें आलू और मेरे दोनों बच्चों को तो इसमें आलू बहुत अच्छे लगते हैं तो मैं थोड़े ज़्यादा ही डालती हूँ। फिर इसको हल्का हल्का सा तल लेंगे। और पता है अचार के ऊपर तो लड़ाई होती है दोनों बेटियों की, मुझे अचार का पीस चाहिए, मुझे चाहिए। और ये है राइस, तो मैंने राइस लिए थे दो ग्लास कि वो हमारे लिए बहुत होते हैं। तो चलिए अब राइस डालने का नंबर आ गया है, तो अब हम डालेंगे इसमें राइस। हम पहले पानी डालकर फिर भी राइस डाल सकते हैं, लेकिन मैं पहले राइस डाल रही हूँ। और पानी जो है मैंने गर्म पानी डाला है ये मैंने थोड़ा सा, तो अब मैंने डाल दिया है इसमें पानी। और फिर उसके बाद ये बहुत ही जल्दी अब बनने वाले हैं क्योंकि सिर्फ एक सीटी आएगी, एक सीटी का वेट करेंगे और फिर दम में छोड़ देंगे और बहुत ही अच्छे और एक एक खिला खिला चावल बनेगा। और चलिए अब डाल देते हैं सीटी लगाने के लिए। और मेरी दोनों बॉटल्स जो हैं ये ऑयल वाली खाली हो गई हैं, तो अब इनको भी फिल कर लेते हैं, है ना, पूरा रिफ़िल कर लें इनको। और जब तक एक सीटी आती है और यह एक बची हुई शकरकंदी, इसको माइक्रोवेव में रख देते हैं। और देखिए बन के हो गए हैं बिल्कुल तैयार राइस। और आप लोग बताएंगे कि कैसे हैं, मैं नहीं बता रही हूँ। तो ये बहुत ही अच्छे थे <laughs> और मेरे बच्चे वेट कर रहे हैं लंच करने का। तो आप लोगों को मेरे व्लॉग्स कैसे लगते हैं, मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, प्लीज़ बताया करिए। और मेरे YouTube channel Foodella with Arshi को कर दीजिए फटाफट से सब्सक्राइब, और प्लीज़ अभी कर दीजिए वरना आप लोग भूल जाएंगे। और इंस्टा पर भी मेरा पेज है उमरा अर्शी के नाम से, उसको भी फॉलो कीजिए। अल्लाह हाफिज़।